आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं एक्सरसाइस 3C इसका सबसे पहले हम सॉल्ट करेंगे अब्जेक्टिव पार्ट ठीक है तो सबसे पहली ब्लैंक है हमारे पास 12 by 11 minus 1 by 11 is equal to 1 by 9 plus 8 by 9 इसके सेम है इनको हम सॉल्ट करेंगे पहले फिर उसके बाद इसका आंसर यह निकालेंगे ठीक है तो चलिए लेट स्टार्ट जी तो यह है हमारे सबसे पहली ब्लैंक मैंने question लिख लिए और answer 12 minus 1 equal to 11 ठीक है डीनॉमिनिटर ऐसे आ गया और यहां plus है तो 8 और 1 का plus किया तो 9 हो जाएंगे एक ही टेबल पर जा रहे है ठीक है इसलिए यहां पर भी बहान आ जाएगा यहां पर भी बहान आ जाएगा तो simply हमारा answer में क्या एगा 1 ठीक है यह हमारा answer जी तो अब हमारा next question the sum of 9 by 13 and 4 by 13 is equal to अब यह simply solve होने वाला question है इसको भी solve करते है जी तो हमारे question में था कि sum करना है इसलिए मैं इसको add किया है 9 by 4 को add कर लिए 13 denominator तो इसको change करने की जरूरा थी निगे दोनों एकी table पर cancel हो जाते है इसलिए आपके बास यहां पर भी answer कहाता है 1 ओके जी तब हमारा पास next question question number C question हमा करेंगे ठीक है तो let's start जी तो इस वहां से कुछ आप इस question को solve करेंगे सबसे पहले हमारी bracket solve होगी ठीक है denominator ऐसे ही आजएगा 7 और 4 को plus किया तो आएगा आपके पास 11 ठीक है फिर यह जो बाहर बाहर है आपके पास value of fraction इसको हाप साथ में लिख लेंगे plus 11 by 5 अब इन जोनों minus 5 by 11 equal to इसका denominator same नहीं है इसको भी solve करेंगे जी तो यह है इस तरह से कुछ आपका question 15 by 22 है minus 5 by 11 है इनका denominator same नहीं है यहां मैंने LCM लिया है 11, 2s are 22, 11, 1s are 11, 2, 1s are 2 और 11 और 2 को multiply कर लेंगे तो आपके पास आजएगा 22 ठीक है अब दी denominator हमारे पास आगया अब क्या करेंगे 15 by 22 ऐसे ही नीचे लिख लेंगे क्योंके इसके fraction में 22 अल्रड़ी है हमारे पास minus 5 by 11 और 11 के table में 22 कहां आता है 2 पर 11 7 तूसर 22 और 5 तूसर 10 अब D nominator हमारे सेम हो गए 15 out of 10 is equal to 5 ठीक है यहां आगया आपके पास आंसर अब हमारे पास next question question number e 4 hole number 1 by 4 plus 3 hole number 1 by 4 इसको भी solve करेंगे ठीक है D nominator को सबसे पहले आप multiply करेंगे 4 से 4 को 4 से multiply करेंगे और 1 add कर लेंगे आपके पास आजएगा 17 by 4 ठीक है फिर 4 को यहां 3 से multiply कर लेंगे और 1 add कर लेंगे आपके पास आजएगा 13 अब D nominator दोनों के same हो गए है इनको हमने किया plus further यह देखना है cancel हो रहे है या नहीं हो रहे है cancel हो रहे हैं तो हम इसको divide करके देख लेंगे ठीक है 4 7 से 28 यहां से carry लिए 10 में से 8 जाएंगे तो 2 आजएगा ठीक है अब हमारा answer यह mix में आगया 7 hall number 2 by 4 अब यह मजीद cancel हो रहे है 2 के देख ले 2 1 से 2 and 2 2 से 4. So this is your answer. अब है मारा पास next question state whether the following are true or false. यह सबसे पहली हमारा question है इसको solve करना है 3 by 5 plus 4 by 5 is equal to 2 hall number 1 by 5. यहनी कि इनके denominator से में कहरे है इनको solve करने के बाद क्या आपका answer mix में यह आएगा यह नहीं आएगा इसको solve करते हैं ठीक है तो यह है आपका question 3 by 5 plus 4 by 5 ठीक है denominator same था तो इसलिए यह दोनों आपस में multiply होगे easily add होगे क्या answer आपके पास 7 by 5 अब answer mix में solve करना है हमने तो इसलिए हम इससे divide भी करेंगे 5 ones of 5 7 out of 5 is equal to 2 तो आपके पास answer आया है 1 hall number 2 by 5 ठीक है और यहां पे क्या दिया वह है 2 hall number 1 by 5 इसका मतबह यह आपका false है ठीक है अब हमने पास next question 1 hall number plus 2 by 3 is equal to 7 by 9 plus 8 by 9 अब इसमें denominator same है इसमें denominator नहीं दिया हुआ इसको पहले सकत करते हैं फिर उसके बाद इसका answer आएगा ठीक है यह हमारा next question 1 plus 2 by 3 is equal to 7 by 9 plus 8 by 9 अब यहां पे यह fraction आपको नज़र आ रहे है उसमें denominator क्या है 3 यह वाली fraction में कोई भी denominator नहीं है जिसके अंदर कोई भी denominator नहीं होता उसे consider 1 से कर लेते हैं ठीक है अब इसकी fraction change करने के लिए 1 by 1 की हमने 3 से multiply किया इसको दोनों का denominator same करने के लिए 3 1s a 3 and 3 1s a 3 ठीक है 2 by 3 ऐसे आगए अब दोनों के denominator same हो चुके है यह 15 इसको भी हमने साथ में प्लस किया है 7 और 8 को तो 15 आए 15 by 9 ऐसे ही नीच उता लिए मैंने ठीक है अब यहां पे 3 और 2 को प्लस करेंगे 5 by 3 आदेगा और यहां 15 by 9 आ रहा है और यह cancel भी हो रहा है 3 के टेपल में ठीक है 3 5 by 15 and 3 3 is a 9 so 5 by 3 5 by 3 equal answer आगे सा मतलगा यह statement आपकी true है ठीक है अब next time I have a question number 3 to add or subtract like fractions we add or subtract numerators and denominators separately क्या हम addition or subtraction की fraction में यानि के add करते हैं like fractions को numerator को add भी करते हैं और subtract करते हैं denominator को भी add करते हैं और subtract करते हैं यह बोला गया है ठीक है तो हम like fraction में सिर्फ numerator को plus या minus करते हैं denominator को नहीं करते हैं यहाँ पर यह क्या गया है कि like fractions में हम numerator और denominator दोनों को ही plus और subtract करते हैं लेकिन ऐसा नहीं है हम सिर्फ numerator को add करते हैं ठीक है तो यह आपकी statement है false है ठीक है अब next statement है हमारे पस the sum of 3 by 4 and 5 by 4 is equal to 2 on number 1 by 12. आप यहाँ पर इसकी वे denominator same है लेकिन फिर भी इसको हम solve करेंगे और फिर इसके बाद देखेंगे कि क्या mix में आंसर हमारे पास यह आता है यह नहीं आता ठीक है पचलिए let's start अब next में है मारे यह question 3 by 4 plus 5 by 4 अब denominator same है तो यह easily add हो जाएंगे 8 आगया है यहां हमारे पास अब आप देख सेते हैं कि यहां पर fraction जो है आपकी cancel हो रही है ठीक है 2 4s है 8 to 2 is a 4 फिर अगें यह cancel हो रही है 2 2 is a 4 to 1 is a 2 तो question यह हाई हम होगे इसका मतलब है यह false है अब है next question the difference between 12 by 11 and 1 by 11 is 1 तो क्या यह 1 है ठीक है difference 12 में से 1 जो है आपकर कर देंगे 11 आ जाएगा 11 और 11 cancel हो जाएगा 1 हो जाएगा यह true है चले मैं solve करतें इसको यह यह है आपका question 12 by 11 minus 1 by 11 12 out of 1 11 11 और 11 एकी टेबल में cut हो गई है तो कैवान आगया आपके पास answer ठीक है अब हमारे next question select the correct answer from the given options ठीक है इसको solve करेंगे हम first question है मारे पास if 9 by 13 is added to 6 by 13 which of the following is incorrect अगर इसको add किया तो क्या आता है यह पूछ रहे है और answer में आपने यह बताना है कि कौन सी option इसका answer नहीं है यह बताना है ठीक है which option is incorrect incorrect option कौन सी है अब यह 9 और 6 को आप plus करें तो 15 आजाएगा आपके पास ठीक है इसी तरह आप इसको divide करेंगे तो आपके पास यह mix में answer आजाएगा ठीक है और यह भी वही question है ठीक है इस question को equal करके वही question में आया हुआ है तो आप देख सकते हैं के whole number result is a whole number कहरें result whole number आएगा तो यह whole number result इसका नहीं आएगा ठीक है यह है इसका answer ठीक है अब next question हमारे पास 5 by 8 minus 3 by 8 is equal to 5 में से आप 3 को minus करेंगे simply क्या आजाएगा आपके पास 2 यह 20 आइसका answer है ठीक है अब हमारे पास the difference of 5 whole number 1 by 4 and 2 whole number 3 by 4 is equal to इसको solve करेंगे पिर इसका answer आएगा ठीक है mix में हमने answer निकालना है याद रखे जी तो यह है आपका question 5 whole number 1 by 2 minus 2 whole number 3 by 4 ठीक है 4 को 5 से multiply करेंगे और add कर लेंगे 1 तो आजाएगी यह fraction फिर 4 को 2 से multiply करके add कर लेंगे 3 आजाएगी यह fraction अब 21 में से 11 को minus कर देंगे 10 by 4 आजाएगा आपके पास ठीक है 10 by 4 जो है cancel हो रहा है आपका 2 के टेबल में 2 5 is a 10 2 2s of 4 अभी मजीद कैंसल नहीं होडे mix में चेंज करने के लिए से divide करेंगे 2 2s of 4 5 out of 4 is equal to 1 ठीक है तो क्या है आपके पास 2 whole number 1 by 2 यह answer है आप देखे हैं माई आप्शों में का है यह answer जी तो A है आपके पास option A is your answer ठीक है अब next question है the sum of 3 whole number 2 by 5 and 4 whole number 3 by 5 is equal to the sum of इसको भी solve करेंगे और पर देखेंगे क्या answer निकलता है इसका ठीक है जी तो यह है मारा next question क्या किया है मैंने 5 को 3 से multiply कर लिया to add कर लिया 17 by 5 आगया पर 5 को 4 से multiply कर लिया and 3 को add कर लिया 23 by 5 आगया है ठीक है अब दोनों के denominator सेम हैं तो प्लस हो जाएगा 40 by 5 आपके पास answer आजाएगा अब यह cancel भी हो रहा है ठीक है 5 on the 5, 5 on the 40 so whole number is your answer okay C is your answer okay next time मारा पास the common denominator of 9 by 14 plus 5 by 18 इसका denominator जो है वो निकाल लाएं देखते है कुन से है जितों इसे साथ सॉल्ट करने की जोरह थी निंग है सिर्फ L सी मी find out करना है तो मैंने 14 और 18 का L सी simply find out किया 2 7 जा 14, 2 9 सा 18, 7 1 सा 7 और फिर 9 नी आता तो 9 1 सा 9 ठीक है इन तीनों को मुल्टिप्लाइ किये आए आए आपके पास 126 let's find out where is 126 so here it is 126 C is your answer ठीक है आपके पापलों को समचागी हों इन शाला प्रेमीलों के ने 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 लाफिज आपके पास